अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बहुत ही अहम तरीन दो अपडेट्स को आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि कुछ इस तरह से है कि यूके के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन से मुतल्लिक है कि बरतानिया के लोगों ने यूके वज़ीर आज़म के हवाले से अहम मुतालबा कर दिया है। तो यूके की अवाम की जानिब से क्या मुतालबा है वज़ीर आज़म को लेकर, तो आगे चलकर आपके साथ मुकम्मल तफसीलात के साथ बात की जाएगी और न्यूज़ को शामिल किया जाएगा। इसी तरह दूसरी अहम news home secretary Priti Patel की तरफ से जारी नई तैयारियां हैं जो वो इमिग्रेंट्स के लिए करने जा रही हैं। इन दोनों न्यूज़ की मुकम्मल तफसीलात को जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा ताकि तमाम मालूमात से आप आगाह हो सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाला नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स को। सबसे पहले बात कर लेते हैं वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के हवाले से कि उनके ओहदे को क्यों ख़तरा है। तो यूके में 2021 का नया पोल कराया गया है जिसके तहत ये चीज़ सामने आई है कि बरतानिया की अवाम में से काफ़ी ज़्यादा ये चाहते हैं कि वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन को रिज़ाइन करना चाहिए, यानी कि वो इस ओहदे से रिज़ाइन कर जाएं। 43% लोगों का कहना है कि वो ओहदे से रिज़ाइन कर जाएं और 40% लोगों का कहना है कि वो स्टिल अपने ओहदे पर फाइज रहें। ऐसा किस वजह से हुआ? तो ये कोरोना वायरस की वजह से हुआ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मनफी असरात पड़े हैं। इसलिए लोगों का कहना है कि जो उन्होंने आइंदा इकदामात करने हैं वो कोई और जो है करे, क्योंकि उन्होंने पहले जो फैसले या इकदामात किए हैं उनसे यूके की अवाम नाखुश है, क्योंकि जिन हुकूमतों ने बर वक्त कोई इंतज़ाम नहीं किया इनकी अवाम पर काफ़ी मनफी असरात पड़े हैं और यही सिचुएशन यूके में हुई है। इसमें वायरस के हवाले से टाइम पर कोई बंदोबस्त नहीं किया गया। और इस बारे में जब सर्वे किया गया तो जैसा कि पहले मैं शुरू में आप लोगों को बता चुकी हूं कि 43% लोगों का कहना है कि यूके का वज़ीर आज़म अपने ओहदे से रिज़ाइन जो है वो कर जाए, क्योंकि वबाई मर्ज़ कोरोना वायरस के हवाले से उन्होंने ऐसे इकदामात नहीं किए जैसे उनको करने चाहिए थे। और जो लेबर पार्टी के है उनकी तरफ से 20% ऐसे हैं जिनका कहना है कि वो मुतमईन नहीं है, वो चाहते हैं कि वो तब्दील हो जाएं, क्योंकि बर वक्त अमल दरामद ना करने की वजह से माशी बुहरान काफ़ी आया है। बरतानिया में काफ़ी ज़्यादा हालात ख़राब हुए हैं, जैसे पहले हालात थे वैसे नहीं हैं, क्योंकि पूरे यूरोप में कोरोना वायरस के सबसे ज़्यादा असरात यूके पर पड़े हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म ब्रेग्जिट डील की वजह से इस साइड पर इतनी तवज्जो ना दे सका। तो अब आने वाले वक्त में मज़ीद वज़ीर आज़म को और इनकी हुकूमत को काफ़ी सियासी लिहाज से भी ब्रेग्जिट डील के मुआहदे के हवाले से मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है और इसलिए काफ़ी ज़्यादा बरतानी लोगों का कहना है कि तकरीबन 43 परसेंट का यही मानना है कि बेहतर इकदाम करने की सूरत में, ना तवज्जो देने की सूरत में इनको रिज़ाइन करना चाहिए। और मज़ीद आप लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि इसकी मुकम्मल डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। मैं न्यूज़ का लिंक वहाँ पे ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से भी जाके इसकी मुकम्मल तफसीलात को रीड कर सकते हैं। इसी तरह अब एक और इंतहाई अहम न्यूज़ को आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। होम सेक्रेटरी Priti Patel का इमिग्रेंट के ख़िलाफ़ एक और नया कानून जो वो इमिग्रेंट्स के लिए बनाने जा रही हैं। तो ख़बर कुछ इस तरह से है कि Priti Patel ने स्मगलिंग करने वाले लोगों के ख़िलाफ़ भी जंग लड़ने यानी कि क्रैकडाउन करने के बारे में सोच लिया है और इस हवाले से Priti Patel ने एक हाई टेक कमांड सेंटर कायम किया है, जिसके ज़रिए वो अपनी ज़मीनी और समुद्री हदूद की हर तरह से जो भी स्मगलर्स की एक्टिविटीज़ होगी उन पर नज़र रखी जाएगी। ख़ास तौर पर जो इंग्लिश चैनल को अबूर करते हैं उनको देखने के लिए उन्होंने ये हाई टेक कमांड सेंटर को कायम किया है। इसलिए उन्होंने इस सेंटर को बनवाया है कि इनका जो मकसद है इंग्लिश चैनल को अबूर करने वाले यानी कि मुहाजिरीन को लेकर जाने वाले स्मगलर्स को पकड़ने के लिए बनाया गया है। और ये सेंटर केंट के एक खुफिया मुकाम पर वाक़ होगा, क्योंकि पिछले साल 2020 में इंग्लिश चैनल को अबूर करके आने वाले इमिग्रेंट्स की तादाद 2019 के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा साबित हुई है। तो इसलिए होम सेक्रेटरी Priti Patel next आने वाले इमिग्रेंट जो कि ख़ास तौर पर इंग्लिश चैनल को अबूर करके आते हैं उनके लिए सख्त कानून और सख्त तैयारियां कर रही हैं ताकि आने वाले वक्त में इनकी तादाद कम हो। जैसा कि होम सेक्रेटरी पहले भी कह चुकी हैं कि इंग्लिश चैनल को अबूर करके आने वालों को किसी सूरत भी असाइलम अप्लाई करने नहीं दिया जाएगा और इनको फ़ौरन ही उसी वक्त डिपोर्ट कर दिया जाए, क्योंकि अब भी रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन 100 के लगभग इंग्लिश चैनल के ज़रिए भी लोग आते हैं जो इनके नोटिस में होते हैं और जो इनके नोटिस में नहीं होते वो अलग हैं। तो अब ये वजह है कि इनसे नहीं कंट्रोल हो रहा, तो इस वजह से होम सेक्रेटरी ने इनके ख़िलाफ़ एक नया हाई टेक कमांड सेंटर को तैयार किया है, जहां पर वो इनको काबू करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगी। सिर्फ माइग्रेंट्स को ही नहीं बल्कि जो स्मगलर्स हैं उनको ख़ास तौर पर पकड़ना उनका मेन मकसद होगा। जो उन अफराद को वहां से कश्तियों में बिठाकर इंग्लिश चैनल को अबूर करवाते हैं, तो अब ये उनको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के तहत उनको पकड़ने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि उनका सोचना है कि अगर स्मगलर्स को पकड़ा जाएगा तो फिर इंग्लिश चैनल को अबूर करने वालों की तादाद में भी कमी वाक़ होगी। कि इन स्मगलर्स की मदद के तहत ही ये लोग इंग्लिश चैनल को अबूर करके यूके तक आते हैं। इसलिए अब होम ऑफिस और Priti Patel ये एक नया तरीका अपनाने जा रही हैं। तो ये न्यूज़ थी Priti Patel के हवाले से कि वो इंतहाई सख्त कार्रवाई और उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन करने जा रही हैं इमिग्रेंट के हवाले से कि ताकि यूके में आने वक्त आने वाले वक्त में जो इमिग्रेंट्स हैं वो कम तादाद में हों और उनका इरादा यही है कि उनको मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाए और जो मौजूद है उनको डिपोर्ट करने के लिए भी उन्होंने फ़्लाइट्स को बढ़ाने का ऑर्डर भी जारी किया हुआ है। तो ये Priti Patel की तरफ से मज़ीद एक नया कानून और इमिग्रेंट्स के हवाले से ख़ासतौर पर स्मगलिंग जो करते हैं इंग्लिश चैनल के ज़रिए लोगों को लाते हैं उनको उनके ख़िलाफ़ उन्होंने सख्त क्रैकडाउन करना है। तो ये एक अहम न्यूज़ थी जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। इसी तरह एक और अहम न्यूज़ को आप लोगों के साथ शेयर करती चलूँ कि यूरोपीय यूनियन में शामिल होना तुर्की की अहम तरजीह है। के सदर ने यूरोपीय यूनियन कमीशन की सरबराह के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस में मुलाकात की है। तुर्की के सदराती जारी करदा बयान के मुताबिक मुज़ाकरात में तुर्की यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात में फ़रोग़ से मुतल्लिका मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गौर किया गया है और इलाकाई पेश रफ्तों का भी जायज़ा लिया गया है। मुज़ाकरात में सदर ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन में शामिल होना तुर्की का सबसे अहम मौजू है और हम तुर्की के मुस्तकबिल को यूरोपीय यूनियन में देख रहे हैं। और मज़ीद उन्होंने नए साल में यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुकात के एक नए बाब के आगाज़ की ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा है कि यूरोपीय यूनियन के कुछ मुल्कों की नाराज़गी और पैदा करदा मुख्तलिफ़ मसाइल की वजह से हम साल 2020 से ज़रूरी इस्तिफ़ादे नहीं कर सके। ये सूरत हाल ना सिर्फ बाहमी ताल्लुकात के मुस्तकबिल के हवाले से बल्कि वसी मुश्तरका जोग्राफिया के हवाले से भी पायदार नहीं हो सकती है। सदर ने मज़ीद कहा है कि तुर्की यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त के लिए सबसे पहले 18 मार्च वाले समझौते की तजदीद करना ज़रूरी है। ये समझौता सन 2021 में हिजरत के शोबे में मुतवक्का नए तआवुन के हवाले से अहम मजमून की हैसियत भी रखता है। थी आज की अहम तरीन अपडेट प्री सेटलमेंट स्टेटस के हवाले से और फैमिली परमिट के हवाले से। तो उम्मीद करती हूँ कि अब आपके तमाम डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो फिर मिलती हूँ मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफ़िज़।